कितनी दुर्भाग्य की बात है कि जिस बंदे ने 60 साल की उम्र तक नौकरी किया और आज जब जब वो अगर वापस अपने घर में शाम को जा रहा है रिटायरमेंट के बाद, तो बच्चों के लिए एक चॉकलेट खरीदने के हाल में वो नहीं है, तो क्या वो देश विश्व गुरु बन सकता है? जब वो बुजुर्ग अपने घर में लौटता है, सोचता है अपनी नाती पोते के लिए एक छोटा खिलौना खरीद लूं, तो उसको 10 बार सोचना पड़ता है कि
सरकार ने आंखों पे पट्टी बांध के गांधारी बनी हुई है, महाभारत की गांधारी, और उसके सौ बच्चे। अब रोते हैं सभी, दूध पिलाना पड़ता है, बट दूध पिलाने के लिए उसके वक्ष तो दो ही है, तो वो क्या करेगी, जो सबसे ज़्यादा चिल्लाएगा उसको दूध पिलाएगी। और सौ बच्चे हैं और उसको पता नहीं चल रहा है किसको उठा रही है।
देश के 75 लाख EPS 95 पेंशनर से ज्यादा और इस देश के करीब करीब 8 करोड़ लोग जो इसमें अंशदान करते हैं, इस उम्मीद के साथ में कि जब वो रिटायर होंगे तो उनकी जिंदगी सुख चैन से कट जाएगी, तो उनके भ्रम को मिटाने के लिए ये एक संदेश दे रहे हैं कि किसी गलतफहमी में मत रहिएगा कि आपके पेंशन के नाम पे जो पैसे कट रहे हैं वो पैसे आपको वापस मिल सकते हैं या उस पैसे के एवज में आपको इतना पेंशन मिलेगा कि आप दो वक्त की महज रोटी भी खा सकते हो। दोस्तों नमस्कार। जिस देश में 60-60 साल के बुजुर्ग, 70-70 साल के बुजुर्ग और मैं कह सकता हूं कि 80 साल से ज्यादा के बुजुर्ग को भी अपने ही पैसों के लिए आमरण अनशन करना पड़े, तो क्या वो देश विश्वगुरु बन सकता है? जिस देश में जिंदगी भर मेहनत करके अपनी कमाई हुई पैसों को वापस पाने के लिए और उस पैसे से को गवर्नमेंट से वापस पाने के लिए अनशन पर बैठना पड़े और लगातार संघर्ष करना पड़े, किन को? इस देश के बुजुर्गों को, तो क्या वो देश विश्वगुरु बन सकता है? जिस देश में पेंशन का पैसा उनसे काटा गया हो 30-30 साल, 40-40 साल और औसत 20 लाख रुपए उनके जमा कर लिए गए हों और उस पैसे के एवज में 1000 रुपए, 1500 रुपया उसको मिल रहा हो, तो क्या उस देश में उन बुजुर्गों का अमृत काल चल रहा है या विष काल चल रहा है? आज हमारे देश के लिए बहुत दुर्भाग्य की बात है कि हमारे देश के जो सेमी गवर्नमेंट सेक्टर हो, प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले जब रिटायर हुए और उनके पेंशन के फंड से जो पैसे काटे गए, उस पैसे के एवज में जितना उनको पेंशन मिलना था वो पेंशन तो उनको नहीं ही मिल रहा है, साथ में जो काटे गए पैसे हैं वो भी उनको वापस मिलने की उम्मीद नहीं है। आपको मैं दिखाना चाहूंगा, लगातार 7 तारीख को रामलीला मैदान और थक हार करके जब इनकी गवर्नमेंट ने इनकी बातें नहीं सुनी, तो आज हमारे सामने आपको दिखाऊंगा और मैं लगातार दिखा रहा हूं कि ये सारे लोग आज आमरण अनशन पे बैठ गए हैं, जैसा इन्होंने वादा किया था कि इस देश के 75 लाख ईपीएस 95 पेंशनर से ज़्यादा और इस देश के करीब करीब 8 करोड़ लोग जो इसमें अंशदान करते हैं, इस उम्मीद के साथ में कि जब वो रिटायर होंगे तो उनकी ज़िंदगी सुख चैन से कट जाएगी, तो उनके भ्रम को मिटाने के लिए ये एक संदेश दे रहे हैं कि किसी गलतफहमी में मत रहिएगा कि आपके पेंशन के नाम पे जो पैसे कट रहे हैं वो पैसे आपको वापस मिल सकते हैं, या उस पैसे के एवज में आपको इतना पेंशन मिलेगा कि आप दो वक्त की महज रोटी भी खा सकते हो। और आज के वक्त में तो एक सिलेंडर का, गैस का सिलेंडर भी खरीदने के लिए आपको पेंशन नहीं मिलेगा। हमारे साथ जो लोग बैठे हुए, मैं चाहूंगा इनको दिखाइए आप जरा, कि ध्यान से दिखाइए किन्हीं की उम्र 60 साल होगी कि अमूमन अट्ठावन साल से तो ज्यादा के ही लोग होंगे क्योंकि रिटायर हो चुके हैं, तो साठ, 60 साल से तो ऊपर के ही लोग होंगे। कितनी दुर्भाग्य की बात है कि जिस बंदे ने 60 साल की उम्र तक नौकरी किया और आज जब, जब वो अगर वापस अपने घर में शाम को जा रहा है रिटायरमेंट के बाद, तो बच्चों के लिए एक चॉकलेट खरीदने के हाल में वो नहीं है, तो क्या वो देश विश्व गुरु बन सकता है? जब वो बुजुर्ग अपने घर में लौटता है, सोचता है अपनी नाती पोते के लिए एक छोटा खिलौना खरीद लूं, तो उसको 10 बार सोचना पड़ता है कि जेब में पैसे नहीं है। और 60 साल नौकरी करने के बाद, सबसे पहले मैं रजावत जी आपके पास आऊंगा। रजावत जी, लगातार आप लोग संघर्ष करते रहे हैं और कमांडर साहब तो इसमें है ही। सबसे पहले इसलिए मैं आपके पास आया हूं कि आपके ब्रीफकेस से मैंने देखा है कि लगता है कितने साल से उससे आपने पोता पोती इकट्ठे कर रखे हैं। पहले ये बताइए क्या है ये? ईपीएस 95 पेंशन के कल्याण हेतु। अच्छा, रजावत जी मौन व्रत पे बैठे हैं, रजावत जी मौन व्रत पे बैठे हैं और कमांडर अशोक राव जो लगातार जो ईपीएस 95 के पेंशनर हैं उनकी आवाज उठा रहे हैं और लगातार इस कोशिश पे लगे हैं कि इस देश के करीब करीब 8 करोड़ वो लोग जो अभी एग्जिस्टिंग काम कर रहे होंगे जिनका अंशदान जा रहा है, और कम से कम 75 लाख से ज़्यादा वो लोग जो रिटायर्ड पेंशनर हैं उनको न्याय मिल सके। कमांडर साहब, आज आमरण अनशन का दिन शुरू हो गया। अभी तक के हिसाब से सरकार के कान पे जूं तो नहीं रेंगी है। सवाल यह है कि मैं इसलिए अब यह कहना जरूरी है कि लोकतंत्र में एक ही हथियार है वोटिंग का आपके पास, जो 2024 के मई में जनरल इलेक्शन है। क्या इस देश की 8 करोड़ से ज़्यादा अंशदान जो कर रहे हैं वो और 75 लाख से ज़्यादा इंडिविजुअल पेंशनर वाले जो ईपीएस वाले हैं उनके परिवार को मैं नहीं जोड़ रहा हूं, तो कम से कम 10 करोड़ 11 करोड़ वोटर है, उनका ख्याल नहीं है उनको।
<clears throat> आपने बिल्कुल सही कहा, इतनी सारी संख्या तो लोगों की है, इनके परिवार जोड़ो तो और भी है। अब इसमें लोग क्या करेंगे या सरकार को चिंता नहीं है या है, ये तो अभी स्पष्ट हो रहा है कि यहाँ पे बूढ़े लोगों को, पैंसठ सत्तर साल के लोगों को यहाँ पर अनशन पे बैठना पड़ रहा है और सरकार को कोई भी उसकी चिंता नहीं है। ये बड़ी दुख की बात है।
सर, चिंता तो सरकार को कुर्सी ऐसी है कि जहां जाके कह नहीं सकते कि लोगों को हो क्या जाता है। जो कहते हैं हम गरीब हैं, गरीबी में पले बढ़े हैं, वो सब बातों को तो छोड़ दीजिए, कई बार मैं बोल चुका हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आखिर जिसने गद्दी दिया है, डेमोक्रेसी में तो एक ही राइट का है जनता का कि अगर आप नहीं सुनेंगे तो आपको गद्दी से उतार भी सकते हैं। तो आखिर इस बात, अगर वोटरों की तादाद जो आपकी है करीब करीब दस करोड़ मैंने गिनवाया आपको, तो उसका भी ख्याल नहीं उनको आज के डेट में, जबकि आप तो फ्री का खैरात तो नहीं मांग रहे ना, अपने ही पैसे सबके पड़े हुए।
अब देखिए, मैंने एक उदाहरण दिया था, मैं वो फिर से दे, देना चाहता हूँ। सरकार ने आंखों पे पट्टी बांध के गांधारी बनी हुई है, महाभारत की गांधारी, और उसके सौ बच्चे। अब रोते हैं सभी, दूध पिलाना पड़ता है, बट दूध पिलाने के लिए उसके वक्ष तो दो ही है, तो वो क्या करेगी, जो सबसे ज़्यादा चिल्लाएगा उसको दूध पिलाएगी। और सौ बच्चे हैं और उसको पता नहीं चल रहा है किसको उठा रही है, रो सभी रहे हैं। पता चला जो बलिष्ठ बच्चे हैं, दुर्योधन और दुशासन, वो लगातार वही दूध पी रहे हैं, और ये जो सौवा बच्चा है उसकी ना माँ तक आवाज़ पहुँच रही है, ना माँ उस, उस तक पहुँच पा रही है। बीच में दुर्योधन दुशासन आ जाते हैं, वो बलिष्ठ है, वही अपना पूरा जो भी दूध पीना है वही पी लेते हैं, तो ये बाकी भूखे मर रहे हैं।
लेकिन काम तो वो सौ बच्चे ही आते हैं ना, दो बच्चों से तो काम चलता नहीं। What I am trying to say कि आप तो वही तो मैं कह रहा हूँ कि
वो दो बच्चे तो काम बिगाड़ते हैं भाई। <laughs> दुर्योधन दुशासन ने तो कौरवों का पूरा काम बिगाड़ा।
नहीं, आप जो कह रहे हो मैं समझ गया, मैं वही कह रहा हूँ कि इनके आसपास जितने ब्यूरोक्रेट्स होंगे, जितने भी इनके सलाहकार होंगे, कम से कम इतना कैलकुलेशन तो दे रहे होंगे कि ईपीएस 95 के तहत करोड़ों लोग आपके आते हैं जो आपके वोटर हैं और they are asking for their own money.
नहीं, एब्सोल्युटली। अभी इसमें यही है कि हम क्या कह सकते हैं, सरकार को शायद ये आशा हो कि इनके बिना हमारा काम चल सकता है, या सरकार को ये भी आशा हो सकती है कि चलो इनको थोड़ा बहुत दे देंगे। लेकिन मैं कहता हूँ ये किसी पक्ष पार्टी की बात नहीं है, ये हमारे राष्ट्र की बात है। राष्ट्र मजबूत तभी होगा जब उसकी संस्कृति मजबूत होगी, और जिस राष्ट्र में मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, गुरुदेवो भव की संस्कृति है, वहाँ अगर हमारे राष्ट्र के बुजुर्ग भूखे मरेंगे, शराब दे के मरेंगे, तो ये राष्ट्र के लिए अच्छा है? नहीं है। तो ये सरकार को सोचना चाहिए। हर चीज़ देखिए, इतने बूढ़े लोगों पर राजनीतिक प्रहार नहीं करने चाहिए।
मैं जानता हूँ राजनीति सोशियो इकोनॉमिकल चेंज लाने का अच्छा टूल है, लेकिन आप उसका उपयोग भी ऐसा कीजिए। अब इन लोगों की ज़िंदगी में फ़र्क कीजिए। मैंने कल भी बताया था, देखिए कामगार आंदोलन जब से शुरू हुए उन्नीस सौ बावन से, तब से डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर, जिनका हम सभी लोग नाम लेते हैं, जिन्होंने संविधान लिखा है, उन्होंने कामगारों को बड़ी राहत दी। छुट्टी, लिमिटेड आवर्स, प्रेगनेंसी में छुट्टी, ये सब उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया है। तो उनका नाम बहुत लेते हैं कामगार लोग। मैं कहता हूँ अगर ये काम हमारे मोदी जी करेंगे तो मोदी जी का नाम भी अमर रहेगा कि ये पूरा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है, जिनको पेंशन के नाम पे पहले पाँच रुपये दो रुपये मिलते थे, अभी हज़ार हज़ार कब दो सौ दो सौ पैंतीस रुपये मिलते हैं एक आदमी को, अभी आज पता चला। <clears throat> तो अगर इनको इन्हीं के पैसों में से ये कुंडली मार के बैठा हुआ जो ईपीएफओ है उसको थोड़ा बाजू में करो और उसके बाद उसकी पर्स खोलो, उसका इंटरेस्ट का पैसा लोगों को दो, कम पड़ता है इंटरेस्ट तो पूरा लगेगा नहीं, उसमें से आधा दो। और आप जो सरकार जो बाकी पेंशन स्कीम में कंट्रीब्यूशन करती है तो इसमें 1.16 करती है, हमारे इसमें एनपीएस में 14% करती है, श्रम योगी मानधन योजना में 100% करती है। तो भाई ये एक वन पॉइंट वन सिक्स को बढ़ा के एट पॉइंट थर्टी थ्री कर दो, जितना कामगार का अंशदान है उतना ही आप भी कर दो। ये तो कोश्यारी कमेटी ने, भगत सिंह जी कोश्यारी के, के नेतृत्व में जो कमेटी बनी थी 2012 में, उनका रिकमेंडेशन है कि सरकार ने
चलिए सर, सर आपकी बात तो सब सही है, वो तो सब बात आप सही कह रहे हैं। सवाल यह है कि जो एक जायज़ लड़ाई जो इस देश के बुजुर्ग लड़ रहे हैं, बुजुर्ग मैं कह रहा हूँ कि आपको 60 साल की सबसे ज़्यादा उम्र है, आखिर जब हम आज इस दिन पे पहुँच गए जहाँ आमरण अनशन पे अब बैठना ही पड़ गया फाइनली अनिश्चितकालीन के लिए आप लोगों को, सवाल यह है कि लड़ाई का आखिर एंड कहाँ दिखाई दे रहा है आपको? फिलहाल तो सरकार की तरफ से कोई ऐसी बात आ नहीं रही है।
नहीं तो बात आने में क्या लगता है, हमारा विश्वास ऊपर वाले पे है, परवरदिगार हमारे वाहे गुरु भगवान परमेश्वर जो भी बोले आप उन पर है, वो बड़ी शक्ति है। वो तो मोदी जी के कान में कह देगी तो मुझे डिक्लेयर कर देंगे, और क्या।
चलिए, एक तरह से ये कह रहे हैं कि इनको ये उम्मीद है कि उस चमत्कार की जहाँ पे सद्बुद्धि कहते हैं ना इंसान को आ जाए, ये सद्बुद्धि की बात कर रहे हैं, मैं ये कह सकता हूँ।